नमस्कार दिशको बंधन समाचार में मैं हूँ आपके साथ रिच्छा वर्मा खबर चिलाबिश्टावर के धामपूर से हैं जहां विकासकर अल्यापूर के डबाकरा हॉल में ग्राउंड प्रेकिं सेरेमनी 2024 के लाइप रसारान का आयोजन किया गया आपको बता दे कराक्य में मुख्याती थी के लोप में विधायक अशो कुमाराना ब्लॉग का मुख शमाय अनता चौहान पूरु पालिका अध्यक्षा लीना सिंगल उत्तरप्रदेश उद्योव्यापार मंडल के प्रैदेश को ने लगनाओ में आयोजित प्राउंड ब्रेकूं सेरमनी का लाइप प्रसारण देखा जिसमें ब्रधान मंदि नरेद्र मोधी द्वारा तस लाग करोण रुबे की 10,000 निवेश पर्योजना का शिभारम किया गया ब्रधान मंदि नरेद्र मोधी ने कहा कि यूपी में द प्रजट का 10% वहां से खरदारी करने के लिए भी रखें हमारे सरकार ने देश के करोड बहनों को लगपती दिदी बनाया है हमारा संकल्प है कि आने वाले समय में देश की 3 करोड बहनों को लगपती दिदी बनाएंगे MSME को पढ़ावा देने के लिए रगतार प्रयास के जा रही है पियम मोधी ने इस मौके पर किसान में ता चौजी चरंसी को भी याद किया उन्होंने कहा कि हमारे सरकार को उन्हें भारत अत्रत देने का सब्हांगे प्राप्त हुआ है उनका सम्मान देश के गरीब मस्वर और किसान का सम्मान है पीयम मोधी ने कहा कि यूप में बीते सांसालों से जवरेंजन की सरकार है यही कारण है आज यूपी में व्यापार 25 और विश्वास का माहूल बना है। आज यूपी वो राज्य है جहां सबसे जादा एक्सप्रेस वे हैं पियम मोधी ने कहा कि 7-8 साल पहले हम सोच भी नहीं सकते थे कि निवेश को लेकर यूपी में इस तरह का माहूल बनेगा चारो तरफ अफराद और तंगों की खबरे आती थी अगर उस समय कोई कहता कि यूपी को विक्सित प्रदेश बनाएंगे तो कोई सुनने को भी तयार नहीं होता आज प्रदेश में हवारों प्रोजेक्ट पर काम शिरू हो रहा है यहां पर लग रहे हैं उड्यों भ्यूपी की तस्वीर बदलने बाले हैं परट्रम का संचालन खंड विकास अधिकारी रिशिपाल सिंग एवं ग्राम विकास अधिकारी हि और इसी के साथ जुड़ने बन्न समाचार के साथ